और ये पानी गाइस नसीब नहीं होता है हम लोगों को। हेलो गाइस, सो फाइनली और एक ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। और आज के इस ब्लॉग में मैं आप लोगों को मेरे गांव का जो दूसरा पार्ट है वो दिखा रहा हूँ। एक्चुअली मैं जहाँ रहता हूँ वो ब्लॉग तो आप लोगों ने देख लिया है, और ये जो सीन देख रहे हो मेरे पीछे ये भी हमारे गांव का ही एक पार्ट है, मतलब ये पीछे का साइड मतलब है। और ये आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। सो गाइज़ ये मेरा जो गांव है आप लोगों के लिए बता देना चाहूँगा कि ये गांव मेरा पड़ता है pakhanjore में, और pakhanjore के ही अभी गिरने वाला था। सो सो गाइस देख सकते हो आप लोग कितना ब्यूटीफुल कल रात को बारिश हुई थी, जिसकी वजह से एकदम सब कुछ हरा भरा हो गया है गाइस। एक 360 का आप लोगों को व्यू दे रहा हूँ मैं, और आप लोग देख सकते हो वहाँ पे भी एक घर है। सो अभी देखते हैं आप लोगों को और क्या क्या दिखाने को मिलता है। तो सोच रहा हूँ गाइस सबसे पहले मैं आप लोगों को जो, जो चीज़ दिखाऊंगा वो है खजूर का पेड़। और I hope दोस्तों आप लोगों को मैं खजूर भी दिखा सकूं। और हमारे गांव में काफ़ी सारे फल लगते हैं, जो कि इंटरेस्टिंग बात है यार, हर गांव में होते हैं। सो, अभी मैं गांव में आ चुका हूं और ये ब्लॉग मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूं जो लोग हमारे यहाँ से टाउन से बिलोंग करते हैं बट रहते बाहर है, और जब गांव की याद आती है मेरी तरह तो काफ़ी बार यूट्यूब गूगल पे सर्च करते हैं कि हमारे गांव का कुछ नया कंटेंट मिल जाए तो देखने को एकदम हम खुद को इमेजिन करने लगते हैं कि हम हम खुद वहाँ पे है। सो इसीलिए मैं ये video's बना रहा हूँ आप लोगों के गाइस, आप लोगों के लिए जो लोग बाहर से देख रहे हो इस वीडियो को। सो अभी आप लोगों को मैं दिखाता हूँ खजूर का पेड़ और उसमें कुछ खजूर भी लगे हुए हैं। सो एंजॉय करो वीडियो को और दिखाता हूँ आप लोगों को बैक कैमरे से, है ना, कितना नीचे पेड़ है और कितने सारे खजूर लगे हैं। सो दिखाता हूँ आप लोगों को, एंजॉय करो। सो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एक, ये दो, तीन और ये चार, चार खजूर के पेड़ मुझे दिख रहे हैं मेरे आंखों के सामने, और जिसमें से सिर्फ एक में खजूर बचे हुए हैं। और इन खजूर को आपको देख के आपके बचपन की याद आ जाएगी यदि आप भी pakhanjore साइड से हो, क्योंकि हम लोगों ने बचपन में काफ़ी खजूर तोड़े हैं। गाइस देखिए यहाँ नीचे भी खजूर पड़े हुए हैं और अभी कुछ यहाँ से तोड़े गए हैं खजूर। सो देख सकते हो आप लोग कुछ थोड़े बहुत है, मैं एक दो तोड़ने की कोशिश करता हूँ क्योंकि मैं गांव आने के बाद अभी तक खजूर खाया नहीं है मैंने भी। सो एक दो मैं कोशिश करता हूँ कि तोड़ने का, तो देखते हैं टूटता है कि नहीं। सो गाइज फाइनली मैंने दो चार खजूर तोड़ लिए हैं, थोड़े से हल्का सा ऊंचा है मेरे से, बट अभी मेरे पास तोड़ने का कोई साधन नहीं है, तो मैंने जितना हो पाया उतना तोड़ा है। सो गाइज हाथों से मैंने इतने खजूर तोड़े हैं और अभी आप लोगों को खा के बताता हूँ कि ये खजूर कैसे लगते हैं। तो पहले उससे एक फ़ोटो खींच लेता हूँ। सो गाइज अभी आप लोगों को बताना चाहूँगा ये जो खजूर मेरे को मिले हैं आप लोग देख सकते हो कितने पके हुए एकदम एकदम भूरे भूरे से हो चुके हैं। और अभी इसको टेस्ट करके आप लोगों को बताते हैं कि कैसा ये खजूर है खाने में। सो काफ़ी साल बाद खा रहा हूँ तो ऑब्वियस सी बात है थोड़ा तो एक्साइटेड होऊंगा ही। और हम्म, गाइस क्या बताऊँ आप लोगों को, मज़ा आ गया। सो गाइस अंदर से कुछ बीज निकलता है ऐसा, और एकदम मीठी चीनी की तरह एकदम मीठी है और काफ़ी अच्छा लग रहा है, एकदम पका हुआ है। सो पेड़ पे पका हुआ चीज़ है, आप लोग समझ ही सकते हो कितना टेस्टी होता है। सो ये कुछ खजूर खाने के बाद मुझे दुबई की खजूर की याद आ गई है। जैसा कि मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा गाइज़, मैंने अभी दो महीने पहले ही दुबई के खजूर खाए थे, काफ़ी टेस्टी होते हैं गाइज़। मेरे एक कलीग्स गए थे, सो वो लेके आए थे दुबई से। सो वो खजूर के कंपैरिजन में ये इतना इतना भी वो नहीं है, बट वो थोड़ा बड़ा था। सो हमारा ये देसी खजूर है, ये भी किसी से कम नहीं है। सो गाइस देख सकते हो यहाँ पर कितने सारे खजूर के पेड़ हैं और ये है एक डैम, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे मैं काफ़ी सालों बाद आ रहा हूँ, एक्चुअली इस साइड आना नहीं होता है, मैं गांव आता भी हूँ तो उधर से ही चला जाता हूँ। सो गाइज़ अभी ये हमारा जो गांव है Kapsi के अंदर है और अभी ये Kapsi से थोड़ा सा इधर अंदर की साइड ये गांव पड़ता है हमारा। गांव का नाम है बापू नगर और बहुत ही प्यारा सा गांव है, एक छोटा सा गांव है, लेकिन आपको हर तरह की चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। सो गाइज़ इधर है खेत, वहाँ पे भैया का खेत है, वहाँ पे भैया लोग खेती कर रहे हैं। और फिलहाल मैं आ चुका हूँ इस पोखर में और थोड़ा सा हाथ पैर धोते हैं क्योंकि हो गया है, कादा से भर गया है। आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, ये देखिए। सो अभी इसको थोड़ा पैर धो लेते हैं और उसके बाद फिर आगे चलते हैं और दिखाते हैं आपको क्या क्या है यहाँ पे। सो एंजॉय करो वीडियो को, और वीडियो यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, और चैनल पर यदि फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब। सो गाइज फाइनली हम लोग आ चुके हैं यहाँ पर और देख सकते हो अभी पोखर में जो है वो पानी बहुत कम है। उसका रीज़न ये है कि अभी बारिश का सीज़न हुआ है स्टार्ट, तो थोड़ा तो टाइम लगेगा ही। आप लोग जैसा कि जानते हो कि बारिश होती है उसके बाद डैम पोखर वगैरह सब भरते हैं। सो अभी कल रात से ही बारिश स्टार्ट हुई है, सो एक दो दिन एक दो दिन तो लगेगा ही दोस्तों। सो एक दो दिन बाद जब ये फुल हो जाएगा कंटिन्यू बारिश आने के बाद, उसके बाद ये जगह बहुत ही ज़्यादा प्रीटी और ऑसम लगने वाला है। बट स्टिल अभी भी इतना अच्छा लग रहा है मुझे, काफ़ी सालों बाद यहाँ आया हूँ घूमने के लिए। सो मुझे काफ़ी बड़ा एक सुकून मिल रहा है कि अपने गांव में इतना कुछ है देखने को, बट हम लोग कहीं ना कहीं मिस कर जाते हैं इस चीज़ को, नहीं देखने को नसीब मिलता है। सो जब भी गांव आते हैं तो इस चीज़ का पूरा आनंद लेते हैं। और मछली जो पकड़ने का, जो फिशिंग का मेरा वीडियो है वो भी आप लोगों को मेरे वीडियो के नीचे लिंक में मिल जाएगा। मैंने खरकटा डैम में जो फिशिंग करी थी वो मेरे भतीजों के साथ है और वो वीडियो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो उसको भी जाके देखना। अभी इस वीडियो को पहले देख लो पूरा, उसके बाद उस वीडियो को देख लेना। सो अभी आप लोगों को बैक कैमरे से और थोड़ा दिखा देता हूँ, तो वीडियो में बने रहो और इन्जॉय करो दोस्तों।
सो गाइज़ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कुछ मछलियाँ ऊपर आ रही है, क्योंकि अभी पानी है कम तो मछली तो ऑब्वियस ही बात है आना ही है। और गाइस देख सकते हो इधर पूरा नारियल के पेड़ है और खजूर के पेड़ आप लोगों को देखने को मिलेंगे। कितना ब्यूटीफुल एक व्यू है और मैं ऐसे व्यू को मिस नहीं करना चाहता था। सो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, बहुत ही शानदार एक व्यू है। और मैं अभी यहाँ पे थोड़ा सा टाइम स्पेंड करने वाला और और उसके बाद यहाँ से निकलेंगे और आपको थोड़ा इधर का जो गांव है मेरा ये वाला सीन आप लोगों को दिखाएंगे। सो एंजॉय करो वीडियो को और मिलते हैं आपको आगे वीडियो के नेक्स्ट स्टेज पे। तो वीडियो को लाइक कर देना अभी तक नहीं किया तो, और इस वीडियो का लाइक का एम हम रखते हैं एक हज़ार का। I hope दोस्तों आप लोग एक हज़ार लाइक कंप्लीट कर दोगे, मुझे पूरा विश्वास है मेरे दोस्तों। आप लोगों ने मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो अभी चलते हैं आगे और आप लोगों को दिखाते हैं मेरे गांव का इस पार्ट को। सो बने रहो वीडियो में। सो गाइज़ अभी मैं पहन के आ चुका हूँ अपने भैया का चप्पल, क्योंकि मेरे वाले जो है बहुत ज़्यादा स्लिप कर रहे थे यहाँ पे। सो अभी देख सकते हो मैं अपने पैर धो रहा हूँ। गाइज़ ये देखिए कितना ब्यूटीफुल है। और ये पानी गाइज़ नसीब नहीं होता है हम लोगों को, राजस्थान में बहुत मुश्किल होता है, बट यहाँ पे हम लोग फ़िलहाल आ चुके हैं और कुछ लोग बाइक पे जा रहे हैं और देख रहे हैं कि ये भाई क्या कर रहा है यहाँ पे। सो गाइज़ उन लोगों को मैं बता नहीं सकता कि मैं कितना ज़्यादा हैप्पी हूँ यार, काफ़ी टाइम बाद अपने गांव आया हूँ। सो थोड़ा तो एक्साइटेड होऊंगा ही। सो कुछ लोग सोच रहे होंगे पागल वागल तो नहीं है यार, क्या वीडियो वीडियो बना रहा है या कुछ। अब उन लोग भाइयों को कैसे समझाऊँ कि मेरा यूट्यूब चैनल है और मैं ब्लॉग करता हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है आप लोगों के साथ बात करना और चीज़ें दिखाना, नई नई जगह घूमना। सो गाइज़ अभी देख सकते हो फ़िलहाल मैं यहाँ से निकल रहा हूँ और एक खजूर का पेड़ मुझे दिख गया है, सो वो भी दिखा देता हूँ कितने नीचे में वो पेड़ लगा हुआ है। सो वीडियो में बने रहो। सो गाइज़ फाइनली मैं आ चुका हूँ थोड़ा ऊपर, ये जो डैम का जो ऊपर का एक भाग है वहाँ पे आ चुका हूँ। और मेरे पीछे है एक खजूर का पेड़, यहाँ पे देख सकते हो वहाँ पे छोटे छोटे खजूर लगे हुए और अभी थोड़े वाइट मतलब येलो येलो और ग्रीन ग्रीन है, तो ये पके नहीं है, सो ये अभी हम खा नहीं सकते। तो बस आप लोगों को दिखाना था तो दिखा दिया, अभी आगे चलते और आप लोगों को गांव दिखाते हैं, तो बने रहो वीडियो में। सो गाइज अभी एक इंटरेस्टिंग चीज़ आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, ये है छुई मुई का पौधा और एक मैजिक दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखिए, इसको जैसे ही हम टच करते हैं ये एकदम से एकदम से हो जाती है। और ये काफ़ी बड़ा इंटरेस्टिंग है, हम लोग बचपन में इस पेड़ से काफ़ी खेलते थे और अभी आप लोग देख सकते हो कितना मस्त है और ये सब सो जाएंगे। सो गाइज़ ये कुछ है छुई मुई का पौधा जो कि ऐसे हाथ लगाते ही सो जाते हैं डर के मारे। काफ़ी इंटरेस्टिंग।
आप लोग <laughs> उसको छुओगे और उसको पता चल जाता है कि उसको किसी ने छुआ है, छू रख छुआ है तो वो अपने आप अपने आप को समेट लेती है डर से। I don't know why ये ऐसा क्यों होता है कि वो ऐसा मैंने किसी और पौधे में नहीं देखा है, बस छुई मुई के पौधे में ही होता है। सो ये काफ़ी बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है और यहाँ पे हर जगह लगे हुए हैं। और ये हम राजस्थान में या कहीं बड़ी बड़ी सिटियों में जहाँ ये सब नहीं मिल पाता है, सो वहाँ पे ये सब लोग पैसों से ख़रीद के लेके आते हैं और अपने घरों में सजाते हैं। सो ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें होती है जो गांव में आप लोगों को ऐसे ही मिली जाती है, लेकिन सिटी में जाओ तो उस चीज़ का पैसा देना पड़ता है। सो गाइज़ ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। अभी गांव में मैं आ चुका हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ से गांव स्टार्ट हो जाता है तो बैक कैमरे से दिखाता हूँ, आप लोग बने रहो वीडियो में। सो गाइज़ देख सकते हो अभी ये एक कच्चा सा रास्ता है और यहाँ पर है वो डैम जहाँ से मैं ये वीडियो कर रहा हूँ। सो गाइज़ यहाँ पर भी एक डैम है, आप लोग देख सकते हो। और ये डैम हमारे kapsi के एक गांव में है जो कि अंडर pakhanjore तहसील के आता है। और देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा और छोटा सा एक गांव है हमारा और सब लोग मिलजुल के रहते हैं बहुत ही अच्छे से। और काफ़ी सालों से मैं गांव नहीं आया था, सो अभी आना हो गया मेरा रिसेंटली। सो अभी दिखा रहा हूँ आप लोगों को वीडियो में। और एक चीज़ दिखाना चाहूँगा गाइज़, नारियल के पेड़ जो कि बहुत रेयर है यहाँ पे। और आजकल सभी लोगों ने नारियल के जो प्लांटेशन है वो ज़्यादा कर दिए। और आप लोग देख सकते हो कितने ब्यूटीफुल हरे हरे नारियल यहाँ पे लगे हुए हैं। सो गाइज़ यहाँ पे और आपको नारियल देखने को मिल जाते हैं और ये वाले जो है एकदम पीले हो चुके हैं। सो है ना इंटरेस्टिंग चीज़ें। और यही नारियल अभी ड्यूरिंग कोविड काफ़ी महंगे बिक रहे थे। सो अभी चलते हैं आगे और दिखाता हूँ आप लोगों को क्या चल रहा है यहाँ पे गांव में, है ना। तो बने रहो, ये वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, सो वीडियो लंबा हो जाए तो थोड़ा माइंड मत करना और वीडियो को पूरा वॉच करना। I hope दोस्तों आप लोगों को मज़ा आएगा। सो आ गया हूँ फाइनली मैं अपने गांव में और देख सकते हो ये पहाड़ के साइड में थोड़ा सा सीन है और कुछ सीन ऐसा देख सकते हो। और इधर से आगे जाऊंगा मैं तो मेरा गांव आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। सो अभी आप लोगों को सो गाइज फाइनली काफ़ी दूर मैंने सफ़र अपना तय कर लिया है और अभी आप लोग मेरा गांव को देख सकते हो। और यहाँ से मैं निकलूँगा और आप लोगों को आगे की जर्नी भी दिखाऊंगा। सो आज के वीडियो को यही एंड करेंगे। I hope दोस्तों आप लोगों को मज़ा आया होगा और मज़ा यदि आया है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को एक लाइक कर दो और चैनल पर यदि नए आए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब, क्योंकि ऐसे ही ब्यूटीफुल और मज़ेदार वीडियो आप लोगों के लिए मैं लाता रहता हूँ। सो एक सब्सक्राइब तो बनता ही है गाइज। सो मिलता हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।